Hello learners, welcome to EDIFICATION. मैं हूं आपका दोस्त और टीचर नितिश उपाध्याय। आज हम पढ़ेंगे the lost child का एक्चुअली Word Meaning देख लेंगे आज हम लोग। आ, ये चैप्टर मैंने पिछले साल ही डाल दिया था, बट Word Meaning थोड़ा लेट हो गया, तो चलिए आज हम लोग देखते हैं इसकी इंपॉर्टेंट Word Meanings। मैं कोशिश करूँगा जहाँ ज़रूरत हो पिक्चर्स एनिमेशंस की वहाँ डालने की। शुरू करते हैं पहले वर्ड से, जो है Wintry। आमतौर पे ये सर्दी से जुड़ा होता है, कोई ऐसी चीज़ जो ठंड में आती है या ठंड में होती है तो हम कहते हैं ये Wintry है। इसके अलावा जिस चीज़ में ठंड हो उसको भी Wintry कह सकते हैं, जैसे Wintry शेड यानी कि ठंडी छाँव को क्या कहा जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक वर्ड आया है एलीज, जो कि एली का एक्चुअली प्लूरल है। एली कहते हैं एक पतली सी गली को, आमतौर पे जो पतली गली हो उसके दोनों तरफ दीवारें हों, कुछ ऐसा जैसा इस तस्वीर में दिख रहा है आपको या इस पिक्चर में, तो ये दोनों ही वैली सॉरी एली हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग लेन्स, जो कि लेन का प्लूरल है। एक्चुअली एली और लेन में काफ़ी ज़्यादा अंतर हो जाता है, फिर भी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत सिमिलैरिटी या डिफरेंस आप देखिए क्या है। लेन भी पतला होता है लेकिन वो एक रास्ता होता है, ठीक है, एक ट्रैक होता है, एक पाथ होता है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा टू लेन रोड्स बन रही हैं या फोर लेन रोड्स बन रही हैं, तो उनमें क्या लेन बटी होती है कि एक साइड से गाड़ियाँ आएंगी एक साइड से जाएंगी, तो वही बेसिकली लेन होती है। जैसे यहाँ आप लोग इस पिक्चर में देख सकते हैं, बीच में एक डिवाइडर बना हुआ है, पेंट किया हुआ है, और दो लेन है इस रोड पे। यहाँ आप लोग देख सकते हैं एक रेस ट्रैक की कई लेंस की फ़ोटो है। यहाँ आप लोग देख सकते हैं एक आदमी स्विमिंग कर रहा है अपनी लेन में। तो बेसिकली यही कुछ चीज़ें होती हैं लेन। फिर एक वर्ड आया है Gaily. बेसिकली ये गे से आता है शायद, जी ए वाई गे। गे का मतलब तड़कीला भड़कीला भी होता है, होमोसेक्सुअल तो होता ही है, बट उसका मतलब होता है ना रंगीन काफ़ी। और Gaily भी कुछ उसी सेंस में होता है, काफ़ी तड़क भड़क वाले रंग हो और खुश हो तो वो Gaily कहा जा सकता है। एडवर्ब है बेसिकली ये, ठीक है। लोग अगर खुश मिजाज हैं तो आप कह सकते हैं they are gaily, they are acting gaily, ऐसा कहा जा सकता है। एडवर्ब है चूँकि वो, they are gaily running around, वो लोग खुशी खुशी दौड़ रहे हैं इधर उधर, ऐसा ही कुछ। फिर एक वर्ड आता है Clad। Clad बेसिकली लिपटा हुआ, पहना हुआ, इस सेंस में आता है। अगर किसी ने सिल्क पहना हुआ है मान लीजिए, तो आप कह सकते हैं कि हेज या she is silk Clad या इस तरीके से, ठीक है। अच्छा, आप लोगों ने एक वर्ड में बताता हूँ, आप लोगों ने सुना होगा आयरन Clad कॉन्ट्रैक्ट। कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जिस पे एक्चुअली आयरन चढ़ा नहीं होता है लेकिन उसको तोड़ा ना जा सके, तो उसको आयरन Clad कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। बेसिकली Clad किसी चीज़ से चढ़ा हुआ, सॉरी घिरा हुआ, उससे मढ़ा हुआ, इन सेंसेस में होता है। फिर वर्ड आया Brimming।
लबालब भरा हुआ ग्लास हो, बर्तन हो, नदी हो, जो ऊपर तक भरी हुई हो, तो उसके लिए Brimming वर्ड यूज़ होता है। फिर लैग्ड, जो कि लैग से आया है, लैग का मतलब होता है पीछे छूट जाना, पीछे रह जाना, अटक जाना। आपने सुना होगा फ़ोन लैग करता है तो अटक अटक के चलता है, ठीक है। फैसिनेटेड, फैसिनेटेड जब आप कहते हैं कि आप हो गए तो इसका मतलब आप एकदम किसी चीज़ को मंत्रमुग्ध होकर देख रहे हैं या उससे एकदम अट्रैक्ट हो गए बहुत ज़्यादा, ऐसा लगता है जादू से आपको बांध दिया गया है, ठीक है, तो आप फैसिनेटेड हो गए। लिंगरिंग, जो कि लिंगर से आया है, मंडराना, बेसिकली लिंगर का मतलब होता है लिंगरिंग मतलब मंडराता हुआ। रिसीडिंग, ये रिसीड से आया है, रिसीड का मतलब होता है पीछे पीछे खिसकना धीरे धीरे, तो रिसीडिंग का मतलब भी यही होगा, धीरे धीरे घटता हुआ, पीछे खिसकता हुआ। सप्रेस का मतलब होता है दबा देना, या तो किसी को आप दबा देते हैं अथॉरिटी से, उसको चुप करा देते हैं तो आप उसको सप्रेस कर दिया। आपने सुना होगा हैंड गन्स में सप्रेसर लगते हैं गन्स वगैरह में, उनकी आवाज़ को दबाने के लिए, ठीक है। फिर वर्ड आया है टायरेंट। टायरेंट बेसिकली हिंदी अगर कहें तो अत्याचारी हो सकता है, कोई भी ऐसा इंसान जो आपको दबा के रखता है, आपके ऊपर अपना रोब जमाता है, तो आप कह सकते हैं वो टायरेंट है। आमतौर पर टायरेंट कहा जाता था उन लोगों को जो लोगों पे अत्याचार करते थे, ज़मींदार हुए, गुंडे हुए, ये लोग, ठीक है, डाकू वगैरह। फिर वर्ड आया प्लीडेड, जो कि प्लीड से निकल के आया। प्लीड का मतलब होता है गिड़गिड़ाना, काफ़ी मतलब काफ़ी ज़ोर से प्रार्थना करना। फिर वर्ड आया फैमिलियर, जाना पहचाना कह सकते हैं इसकी हिंदी, जो आपको काफ़ी आपसे जाना पहचाना हो, ऑर्डिनरी हो तो वो फैमिलियर होगा। फिर वर्ड आया टेंडर, नरम को कहा जाता है। नरम कोई चीज़ हो, कोई मुलायम चीज़ हो तो उसको टेंडर कहते हैं। हालांकि हरे नारियल को भी चूँकि वो नरम होता है उसको भी टेंडर कोकोनट कहते हैं। फिर वर्ड आया पेल, धुंधला, बेसिकली जो चीज़ धुंधली हो वो पेल है, जिसका कलर झड़ गया हो या जिसका कलर बिल्कुल लाइट हो तो वो पेल है। किसी इंसान में एनर्जी बिल्कुल नहीं हो, उसका चेहरा लग रहा हो कि रूखा सूखा है, तो वो भी पेल आप कह सकते हैं। फिर वर्ड आया ड्रैगन, ड्रैगन फ्लाइज, जो कि एक्चुअली ड्रैगन फ्लाई का प्लूरल है। आपने देखा होगा ड्रैगन फ्लाई को, पतली सी इसकी बॉडी होती है और iridescent इनके विंग्स होते हैं। Iridescent का मतलब होता है ना कि इनके विंग्स को देखो अलग अलग डायरेक्शन से तो अलग अलग कलर्स झलकते हैं। कुछ ये होती हैं ड्रैगन फ्लाइज, आपने देखी होंगी, ये ऐसी हमारे यहाँ काफ़ी होती हैं। फिर आ गया वर्ड Iridescent. Iridescent का मतलब होता है कि कोई ऐसी चीज़ जो अलग अलग एंगल से देखा जाए, अलग अलग लाइट से, तो उसके कलर्स बदल बदल के दिखें, जैसे इसके विंग्स होते हैं, ठीक है। फिर वर्ड आया बसलिंग, जो कि बसल से आया। बसल का मतलब ही होता है इधर उधर, काफ़ी एनर्जेटिकली या काफ़ी बिजली इधर उधर मूव करना। भगदड़, भगदड़ कह लीजिए आप, स्टैम्पीड तो नहीं, लेकिन हाँ ठीक है, आप इधर उधर कह लीजिए, काफ़ी दौड़ना भागना।
भाग दौड़ कह लीजिए। फिर वर्ड आया है गॉडी। गॉडी कहा जाता है ना कोई ऐसी चीज़ जो काफ़ी ज़्यादा फ्लैशी हो, काफ़ी ज़्यादा तड़क भड़क वाले कपड़े, काफ़ी ज़्यादा तड़क भड़क वाली कोई चीज़ है तो वो गॉडी है। ड्रैगन फ्लाइज के विंग्स को भी गॉडी कहा जा सकता है शायद। फिर एक वर्ड आया इंटरसेप्टिंग, जो कि इंटरसेप्ट से निकल के आया। इंटरसेप्ट का मतलब होता है ना किसी चीज़ को रास्ते में ही रोक देना या रास्ते में उसको पकड़ लेना, ठीक है। पुलिस वाले जब इंटरसेप्ट करते हैं किसी के फ़ोन कॉल्स को या किसी के मेल वगैरह को, तो वो बीच में ही उनकी फ़ोन को सुनने लगते हैं, उनकी चिट्ठियाँ खोल के देखने लगते हैं, उनके ईमेल्स खोल के देखने लगते हैं, तो वो इंटरसेप्ट कर रहे होते हैं। फ्लटरिंग, जो कि फ्लटर से निकल के आया, बेसिकली कोई छोटी सी चीज़ जो अपने पंख फड़फड़ाती है, जैसे ड्रैगन फ्लाई, तितली वगैरह वगैरह, तो वो कहा जा सकता है कि वो फ्लटर कर रहे हैं। फ्लैप भी कुछ इसी सेंस में है, लेकिन आमतौर पे ये चिड़ियों के साथ आता है। जब चिड़िया अपने पंख फड़फड़ाती हैं तो कहा जाता है कि वो फ्लैप कर रही हैं, ठीक है। कॉशनरी, कोई ऐसी चीज़ जो चेतावनी देती हो तो वो कॉशनरी है। कॉशनरी कॉल, कोई आपको आवाज़ दे रहा है कि ऐसा ना करो, चेतावनी दे रहा है कि वैसा ना करो, तो कॉशनरी कॉल है। अप्रेस्ड का मतलब होता है बिल्कुल बराबर बराबर, बिल्कुल साथ साथ, ठीक है। टीमिंग का मतलब होता है, एक्चुअली ये टीम से निकल के आया, पर बहुत बड़ी संख्या में निकल के बाहर आना, चलना, तो ये टीम होता है, टी डबल ई एम। फिर वर्ड आया है ग्रोव, बड़े बड़े पेड़ों पेड़ों के झुंड को कहा जाता है ग्रोव। आमतौर पे बगीचा जो हमारे यहाँ कहा जाता है ना, वो ग्रोव उसको इंग्लिश में कहा जाएगा, ऑर्चर्ड भी कहते हैं, लेकिन ग्रोव भी उसको कह सकते हैं। पेटल्स, जो कि पेटल का प्लूरल है, पेटल्स होती हैं फूलों की पंखुड़ियाँ, फूलों की पंखुड़ियाँ यानी कि फूल के इर्द गिर्द जो होती हैं। जैसे इस गुलाब को आप देख रहे हैं ना, ये कई पंखुड़ियों से बना हुआ है, जिनको जब हम लोग नोच देंगे तो वो कुछ ऐसी हो जाएंगी। फिर वर्ड वर्ड आया है डव्स, जो कि डव का प्लूरल है। डव आप लोगों ने काफ़ी सुना होगा, साबुन शैम्पू वगैरह आते हैं। एक्चुअली डव छोटे कबूतर जैसे होते हैं, ठीक है, कबूतर ही होते हैं, उन्हीं की फैमिली होती है, कुछ बायोलॉजिकल अंतर होता होगा, बट बेसिकली इनको हिंदी में फाख्ता कहा जाता है, ऐसे होते हैं। केपर्स, एक्चुअली इसका कोई मतलब होता है या नहीं, मैंने काफ़ी ढूंढा, मुझे मिला तो नहीं, लेकिन बरगद के पेड़ों पे ये जो जटाएँ निकली होती है ना चारों तरफ, ये जैसा कि आप देख रहे हैं इन दोनों में, इनको हम लोग केपर्स कहते हैं। Winding, इसको Winding पढ़ते हैं, विंडिंग नहीं। Winding कोई ऐसी चीज़ जो बार बार मुड़ी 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 हो, मतलब बहुत बार उसमें bends आए हों, टर्न्स आए हों, तो हम उसको कहते हैं Winding. आमतौर पे Winding पाथ होता है, जैसे ये रास्ता है Winding पाथ है, Winding रोड है, ये भी Winding रोड है, एक ये भी Winding पाथ है। Winding पाइप्स भी होती हैं, आप मोटर से पानी वगैरह डाल रहे हो, काफ़ी मुड़ा तुड़ा हो तो वो Winding है, ठीक है। फिर वर्ड आया है थ्रॉन्ग, जो कि थ्रॉन्ग से आया है, भीड़ भड़क्के को थ्रॉन्ग कहा जाता है। Converging का मतलब होता है ना एकदम इकट्ठा होना, आसपास आना।
Whirlpool का मतलब होता है भंवर, जो आमतौर पे आपने देखा शायद होगा समंदर में, अगर आपने गया, आप गए हो तो, वरना फिल्मों टीवी में तो ज़रूर देखा होगा, कुछ ऐसा दिखता है भंवर, ठीक है, गोल गोल घूमता रहता है ये समंदर में, तूफान या तूफान के साथ आता है शायद। फिर वर्ड आता है रिपेल्ड, जो कि रिपेल से एक्चुअली बना है। रिपेल का मतलब होता है ना पीछे ढकेलना। आपने मैग्नेटिक फोर्स पढ़ा होगा फिजिक्स में, तो उसमें भी रिपल्सन और अट्रैक्शन आता है। Same poles repel each other, opposite poles attract each other, ऐसा कुछ है ना। तो रिपल्सन एक्चुअली रिपेल का मतलब ही होता है पीछे ढकेलना, ढकेलना। आप किसी चीज़ से जब रिपेल्ड होते हैं तो आप उससे, आपको घृणा आती है, आप उससे पीछे भागने लगते हैं, ठीक है। फिर वर्ड आया है हॉक्ड, एक वर्ब के तौर पे ये है। हॉक का we three है। हॉक का मतलब होता है चिल्ला चिल्ला के एक जगह से दूसरी जगह घूम के कोई सामान बेचना, ठीक है, आवाज़ लगा लगा के, ठीक है। फिर एक वर्ड है हमारा Sweetmeat. Sweetmeat बेसिकली मिठाई को कहते हैं। गार्लैंड माला को कहा जाता है, किसी भी तरीके की माला हो या सर्कुलर बैंड हो फूलों का, तो उसको हम लोग कहते हैं गार्लैंड। गुलमोहर एक पेड़ होता है, आप लोगों ने देखा हो ज़रूर होगा, मुझे बड़ा पसंद है ये पेड़। इसके फूल कुछ ऐसे होते हैं और पेड़ कुछ ऐसा दिखता है जब ब्लॉसम करता है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये पेड़, ठीक है। फिर वर्ड आया है रेजिस्टिबली। रेजिस्टिबली का मतलब होता है ना, जिस चीज़ को रेजिस्ट आप नहीं कर पा रहे हो तो आप उस वक्त इरेजिस्टिबली उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। मान लीजिए आपको गोलगप्पे बड़े पसंद हैं और गोलगप्पा देखते ही आप उसकी तरफ खींचे चले आ जा रहे हैं, तो आप कहेंगे I am irresistibly drawn. Drawn आ ही गया, ड्रॉन का मतलब होता है खींचा चला जाना, इरेजिस्टिबली मतलब होता है बिना रेजिस्ट किए। फिर एक वर्ड आया है हीप्ड, जो कि हीप से निकल के आया है। हीप्ड का मतलब चीज़ें अगर एक साथ इकट्ठा हो बहुत ज़्यादा, एक पाइल बना के उनका एक, क्या कहा जाता है उनको, गट्ठर बना के या समझिए उनका ढेर लगा के रखा हुआ, जैसे ये लकड़ियाँ रखी हैं, फिर ये अनाज रखे हुए हैं, शायद ये चिक पीस नहीं, ये वो है ग्राउंड नट्स, ठीक है। और फिर ये कॉफ़ी बीन्स है, ये सब हीप्ड है, ठीक है, इनका ढेर बना के रखा हुआ। ओवरवेलमिंग कहा जाता है कोई ऐसी चीज़ जो बहुत तीव्र इच्छा आपके अंदर है या कोई बहुत इमोशंस बहुत तेज़ हैं, तो ओवरवेलमिंग इमोशंस हैं आपके। जैसे प्यार मोहब्बत के इमोशंस बहुत तेज़ हों या कुछ खाने की इच्छा हो तो ओवरवेलमिंग डिज़ायर हो गया, ओवरवेलमिंग लव हो गया, ये सब चीज़ें। पजेस या पॉजेस, इसका मतलब होता है ना किसी चीज़ का मालिकाना हक होना, अपने काबू में उसको रखना, उसके मालिक होना, ठीक है। अगर आप अच्छे तीरंदाज हैं तो मैं कहूँगा you possess a great skill of archery, ठीक है। आपने तन, आपने क्या कहा जाएगा, तीरंदाजी की बड़ी अच्छी कला है आप में। फिर वर्ड आया है स्नेक चार्मर। स्नेक चार्मर कहते हैं हमारे यहाँ सपेरे जो होते हैं ना, जो सांप वगैरह को बीन बजा के घुमाते हैं, उनको कहा जाता है। एक्चुअली सांप बीन की धुन से नहीं घूमते हैं, आप अपने टीचर से पूछें वो कैसे घूमते हैं। ये होते हैं सपेरे, स्नेक चार्मर जिनको इंग्लिश में कहा जाता है।
फिर वर्ड आता है ग्रेसफुल। ग्रेसफुल यानी कोई ऐसी चीज़ ना जो काफ़ी अट्रैक्टिव हो, एक क्लास हो जिसमें जिसमें कुछ मतलब अलग सी बात हो, कुछ भव्य हो, कुछ ऐसा जो आपको अट्रैक्ट भी करे, थोड़ी रिस्पेक्ट भी आए, तो वो ग्रेसफुल है, ठीक है। फिर हिंदी कहा जा सकता है ग्रेसफुल का कि इसकी हिंदी होती है भव्य, ठीक है। फिर वर्ड है फॉरबिडन। फॉरबिडन का मतलब होता है ना कोई ऐसी चीज़ जहाँ मतलब कोई ऐसी जगह है जहाँ जाना मना हो तो वो फॉरबिडन प्लेस है। कोई ऐसा काम हो जो आपको करने से मना किया जा रहा हो तो वो फॉरबिडन वर्क है। जब आपको फॉरबिड किया जाता है कि ये काम ना कीजिए तो आपको मना किया जाता है कि ऐसा मत कीजिए, ठीक है। फिर वर्ड आया है कोर्स। कोर्स काफ़ी चीज़ें होती हैं, जैसे ग्रेन होता है यानी कि अनाज, तो हम जब कहते हैं कोर्स ग्रेन तो वो मोटे अनाज को कहा जाता है। कोर्स फैब्रिक यानी कि मोटा कपड़ा, खुरदरा कपड़ा। कोर्स टेक्सचर खुरदरा टेक्सचर वाला होता है, ठीक है, जो रफ हो टच करने पे, ठीक है, तो उसको कहते हैं कोर्स, ठीक। फिर एक वर्ड आया है श्रीक्ड। श्रीक्ड जो कि श्रीक से आया है। एक्चुअली मैं भी इसको काफ़ी टाइम तक श्रेक पढ़ता था और अभी भी कई बार पढ़ देता हूँ, बट इसको श्रीक पढ़ते हैं एक्चुअली, श्रीक्ड और श्रीक। तो श्रीक का मतलब होता है चीखना, कुछ श्रिल एक क्राई निकालना। श्रिल मतलब तीखी जो चीख होती है ना, कानों में चुभती है, उसको निकालना, ठीक है। डिज़ी, जब आपको चक्कर आने लगता है ना तो आप कह सकते हैं कि आप डिज़ी फील कर रहे हैं, जब आप लगता है कि आप गिर गिर जाएंगे, ठीक है। इंटेंटली का मतलब होता है किसी चीज़ को डिटर्मिनेशन से करना या देखना या सुनना, तो वो इंटेंटली होता है। अगर आप इंटेंटली कुछ कर रहे हैं यानी आप डिटर्मिनेशन के साथ कर रहे हैं। Jerk as a verb use होता है ना, आ, क्या कहा जाता है इसको, आपकी बॉडी का एक लगे कि कांपने लगी, हिलने लगी, झटके खाने लगी, तो आप कहते हैं कि इट्स जर्किंग, ठीक। गाड़ियाँ भी जर्क करती हैं, आपने देखा होगा धक्के वगैरह, सॉरी स्पीड ब्रेकर्स वगैरह आने पर। फिर वर्ड आया है फियर्स। फियर्स का मतलब होता है, ऐसे तो नॉर्मली भयानक कह दिया जाता है, कोई चीज़ बड़ी एक्सट्रीम है तो वो फियर्स है। फियर्स बैटल मुझे याद है हम लोग बेब्लेड देखते थे तो उसका एक उसकी एक मूवी थी फियर्स बैटल, यानी काफ़ी ख़तरनाक जंग कहा जा सकता है। फियर्स इमोशंस होते हैं, काफ़ी अंदर से जो ख़तरनाक इमोशंस एकाएक बहुत तेज़ आते हैं उनको कहा जा सकता है। इंटेंस इमोशंस को फियर्स इमोशन कहा जाता है, जिनमें एक्सट्रीमिटी हो, इंटेंसिटी हो, एक तरीके का वायलेंट एनर्जी हो। फ्लश्ड, जो कि फ्लश से आया है, एक तो फ्लश होता है आपको पता ही होगा कमोड में, उसको करने को भी फ्लश कहा जाता है। बट एक फ्लश होता है पूरे चेहरे का लाल हो जाना, जैसे शर्म के मारे, ठीक है, तो वो फ्लश होता है। कन्वर्स्ड, कन्वर्स्ड का मतलब होता है ना वही झटके खाना, फड़कना, आमतौर पे चेहरे वगैरह को कहा जाता है। चेहरा जब आपका कन्वर्स है तो काफ़ी वो फूल रहा है, पिचक रहा है, फूल रहा है, पिचक रहा है, ऐसा। Hither and thither, hither and thither का मतलब होता है इधर उधर। बेसिकली अगर आप इधर उधर भागते हैं तो लोग कह सकते हैं कि you are running hither and thither, ठीक है।
फिर वर्ड आया है वेल्ड, जो कि वेल से आया। वेल का मतलब होता है चीख चीख के मातम मनाना, रोना चिल्लाना जोर जोर से। फिर आया टर्बन, एसेंशियली पगड़ी को कहा जाता है टर्बन, ठीक है। अनटाइड, जो कि अनटाई से आया, कोई चीज़ जो अनटाई हो जाती है ना तो वो खुल जाती है। बहुत सी चीज़ें अनटाई होती हैं, पगड़ी अनटाई होकर खुल जाती है, पजामा अनटाई, पजामा तो नहीं धोती अनटाई हो सकती है I think. तो ये चीज़ें, साड़ियाँ अनटाई हो सकती हैं, बट जो भी यहाँ आपने कोई चीज़ बांधी हुई है, नॉट वगैरह लगाई हुई है, तो वो अनटाई आप कह सकते हैं कि हो गई। फिर अगली वर्ड है मडी, कीचड़ से सना, कीचड़ से लथपथ, कवर्ड विथ मड, ठीक। जैसे ये रास्ता है पूरा मडी है, ठीक है, कीचड़ ही कीचड़ है, नदी है, सॉरी ये नदी जो है रास्ते के साइड में ये मडी है। ये गाड़ियाँ बेसिकली खड़ी हैं तो ये मडी हैं। फिल्मी, कोई चीज़ जिस पे एक पतली सी फिल्म चढ़ गई हो, आपने रोते वक्त देखा होगा आंखों से धुंधला धुंधला दिखने लगता है, ऐसा लगता है आंखों पे जो आंसू की कोटिंग हो जाती है, तो उसको बेसिकली उस वक्त आंखों को आप कह सकते हैं कि मेरी आंखें फिल्मी हो गई हैं, झल्लेदार हो गई हैं। श्राइन किसी ऐसी पवित्र जगह को कहा जाता है जहां लोग इकट्ठा होते हों पूजा पाठ वगैरह करने के लिए। कंजेस्टेड का मतलब होता है बिल्कुल ठसाठस भरा हुआ, जैसे ये रोड भरी हुई है, ये मार्केट प्लेस, ये ट्रैफिक काफ़ी कंजेस्टेड है, ठीक है। मर्डरस का मतलब होता है काफ़ी ख़तरनाक, कोई ऐसी चीज़ जिसको देख के डर लग जाए, मतलब लगे कि ये तो किसी को की जान ले सकता है, तो वो मर्डरस है। मर्डरस आइज़ होती हैं, मर्डरस फेस होते हैं, मर्डरस एक्सप्रेशंस होते हैं। हेफ्टी, जो काफ़ी स्ट्रांग हो, साइज़ उसका बड़ा हो, वेट ज़्यादा हो, तो वो हेफ्टी है। हेफ्टी अमाउंट कहा जाता है, बहुत ज़्यादा पैसे हो उसको। इस चैप्टर में शायद शोल्डर्स के लिए आया था, हेफ्टी शोल्डर्स, तो उनके लंबे चौड़े जो कंधे थे उनके लिए यूज़ किया गया था। फिर थ्रस्ट, थ्रस्ट का मतलब झोंकना, आगे बढ़ना, धकेलने के सेंस में होता है, ठीक है। ट्रैम्पल्ड, जो कि ट्रैम्पल से आया, ट्रैम्पल का मतलब होता है पैरों के नीचे कुचल देना, किसी चीज़ पे चल के उसको काफ़ी मतलब डिस्ट्रॉय कर देना, एक तरीके से कुचल देना, मुचड़ देना, तो वो ट्रैम्पल होता है। सर्जिंग, जो कि बेसिकली सर्ज से आया है, सर्ज का मतलब उमड़ना आप कह सकते हैं। जब लहरें उमड़ती हैं तो वो सर्जिंग है, आपके अंदर इमोशंस उमड़ते हैं तो वो भी सर्जिंग इमोशंस हैं। भीड़ उमड़ रही होती है काफ़ी तो सर्जिंग क्राउड होता है। स्टूपिंग, जो कि स्टूप से है, स्टूप का मतलब होता है नीचे की तरफ जाना, आ, नीचे की तरफ गिरना, नीचे की तरफ बढ़ना। कई बार अगर आप कोई गिरी हुई हरकत करते हैं तो आपको कहा जाता है you have stooped low, you have stooped so low, ठीक है, बहुत नीचे गिर चुके हो। तो सूद का मतलब होता है ना किसी को आराम पहुंचाना, चाहे वो इमोशनली हो या फिजिकली हो, जैसे भी उसको कॉज टू फील बेटर, मतलब उसको अच्छा महसूस कराना। स्वेइंग, जो कि स्वे से आया है, इधर उधर झूलना, आगे पीछे या साइडवेज, इधर उधर, दाएं बाएं, आगे पीछे, जैसे भी आप झूल रहे हैं तो आप स्वे कर रहे हैं, झूम रहे हैं। आपने शराबियों को देखा होगा, स्वे करते हैं दारू पी के।
रीइटरेटेड, जो कि रीइटरेट से है, रीइटरेट का मतलब होता है ना किसी चीज़ को फिर से कहना, दोहराना, ठीक है, अपनी बात को दोबारा जोर देके कहते हैं तो आप रीइटरेट करते हैं, ठीक है। ह्यूमर का मतलब होता है एज अ वर्ब यहाँ यूज़ हुआ है तो ह्यूमर यहाँ पे हो जाएगा किसी को अच्छे मूड में लाना, किसी को खुश करना, ठीक है, तो वो ह्यूमर होता है। डिस्कॉन्सोलेट कोई ऐसी चीज़ जो कि कंसोल ना हो सकती हो, यानी कि मान ना सकता हो, कोई इंसान जो बहुत बहुत ज़्यादा दुखी हो तो आप कह सकते हैं ही इज़ डिस्कॉन्सोलेट, ठीक है, क्योंकि उसको कंसोल नहीं कर सकते। कंसोल का मतलब होता है उसको मनाना। चार्ज, चार्ज बेसिकली कहा जाता है कोई ऐसी चीज़ जो आपको थमाई गई हो, क्या कहते हैं उसको, दायित्व कह लीजिए। कई बार इंसानों के सेंस में होता है कि ये आपको इनकी जिम्मेदारी दी जा रही है तो ये आपका चार्ज है। तो बेसिकली यही कुछ वर्ड्स थे और ये Word Meaning वाला वीडियो ख़त्म हुआ। उम्मीद करता हूँ आपके काम आया हो। आया हो तो क्या करना है बताने की ज़रूरत नहीं, लेकिन मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, take care and keep learning.
उम्मीद करता हूँ आपको ये लेसन समझ में आया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाइए वीडियो अच्छा लगा हो तो, और साथ में नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए अगर वीडियो नहीं पसंद आया, या आप ये भी बता सकते हैं कि आप आने वाली वीडियोस में क्या चाहते हैं। शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ अगर पसंद आया हो, और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए हमारे चैनल को।